Hello students, I am Manoj sir from Learning Point. तो आज का टॉपिक है future perfect continuous. जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी tense सीरीज चल रहा है, ओके। तो पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप जो भी मेरा वीडियो देखते हैं उसको शुरू से अंत तक प्लीज़ देखें आप, तभी समझ में आएगा। तो ठीक है, मैं इसके पहले प्रेजेंट के चारों tense को पढ़ा दिया है, इसके बाद पास्ट के चारों tense को बता दिया है, पढ़ा दिया है, समझा दिया है, और फ्यूचर में फ्यूचर इंडेफिनिट, फ्यूचर कंटिन्यूअस और फ्यूचर परफेक्ट को भी समझा दिया है, पढ़ा दिया है। और आज हम लोग पढ़ेंगे future perfect continuous के बारे में। तो ठीक है, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करना, और जो अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे। तो ओके, आते हैं टॉपिक पर। देखिए, मेन चीज़ है कि पहले हमें किसी भी tense का पहचान को जानना होता है, क्लियर है। तो देखिए, आज का जो टॉपिक है future perfect continuous, इसके पहचान को जानते हैं। देखिए, future perfect continuous के वाक्यों के क्रिया के अंत में, किसी भी वाक्य के क्रिया के अंत में जो पहचान होता है वही पहचान उस tense की पहचान होती है। तो अभी मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ future perfect continuous, वाक्य के क्रिया के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा हूँगा, इस तरह के सेंटेंस का बनावट होता है future perfect continuous का। तो आइए पहले मैं पहचान से शुरू करता हूँ। पहचान वाक्य के क्रिया के अंत में रहूंगा, रहेंगे, रहेगी अथवा रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, रहा हूँगा। ओके, तो मैं हर वीडियो में आपको बताया हूँ कि हर सेंटेंस को तीन पार्ट में विभाग माने बांटा जाता है, जैसे अफर्मेटिव सेंटेंस, फिर निगेटिव सेंटेंस और उसके बाद इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो पहले हम लोग अफर्मेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ेंगे। अफर्मेटिव का सकारात्मक मीनिंग होता है हिंदी में। अफर्मेटिव सेंटेंस को हम सकारात्मक कहते हैं। और अफर्मेटिव सेंटेंस की क्या पहचान है? अफर्मेटिव सेंटेंस में नॉट का प्रयोग नहीं होता और अफर्मेटिव सेंटेंस में प्रश्न का भाव व्यक्त नहीं होता है। तो देखिए, अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, फिर विल हैव, उसके बाद बिन का प्रयोग करते हैं, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट को रखते हैं, फिर समय के हिसाब से सिंस या फॉर का प्रयोग करते हैं और अंत में टाइम को लिखते हैं। अब देखिए एक चीज़ और भी है, यहाँ हमने विल हैव लिखा है। बहुत से लोगों के दिमाग में होगा कि भाई शैल हैव भी होता है, होता है। फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन में जैसे आई और वी है, उसके साथ आप शैल हैव का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अब मेनली विल हैव का ही प्रयोग किसी भी प्रोनाउन के साथ आप कर सकते हैं। तो ठीक है, पहले हम सब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे, फिर विल हैव का प्रयोग करेंगे, उसके बाद बिन लगाएंगे, उसके बाद वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस या फॉर, वो तो टाइम के ऊपर डिपेंड करता है, और लास्ट में हम टाइम को लिखेंगे। अब देखिए एग्जाम्पल है, वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा होगा। अब देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है, वह यानी ही, ही के बाद क्या होगा, विल हैव, उसके बाद बिन का प्रयोग किया गया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी प्ले में आईएनजी, फिर देखिए यहाँ दो घंटे है यानी कि पीरियड ऑफ टाइम है, इसलिए यहाँ पर फॉर का प्रयोग किया गया और टाइम है टू आवर्स। मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो कि सिंस और फॉर का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, और स्पेशली मैं अपने प्रीपोजिशन वाले वीडियो में मैं डिटेल में समझाया हूँ कि सिंस का प्रयोग और फॉर का प्रयोग किन के साथ कब होता है। तो ठीक है, अगला है हम सुबह से अखबार पढ़ रहे होंगे, यानी सब्जेक्ट देखिए वी है, उसके साथ विल हैव का प्रयोग किया गया है, आप यहाँ शैल हैव का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद बिन का प्रयोग किया गया है, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी रीडिंग का प्रयोग किया गया, फिर ऑब्जेक्ट न्यूज़पेपर का प्रयोग किया गया है। इसके बाद देखिए यहाँ मॉर्निंग है जो कि निश्चित टाइम का बोध कराता है, पॉइंट ऑफ टाइम का बोध कराता है, इसलिए सिंस का प्रयोग किया गया है। ठीक है, और उसके बाद हम टाइम मॉर्निंग को लिखे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, मैं दो बजे से, मैं दो बजे से पढ़ रहा हूँगा। अब देखिए इसमें सब्जेक्ट आई है, उसके बाद विल हैव का प्रयोग किया गया है, आप यहाँ शैल हैव का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद बिन का प्रयोग किया गया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी स्टडिंग का प्रयोग किया गया है। और देखिए यहाँ two o'clock point of time है और पॉइंट ऑफ के टाइम हम सिंस का प्रयोग करते हैं, तो सिंस का प्रयोग किया गया है और उसके बाद टाइम टू ओ क्लॉक लिखा गया है। अब देखिए इसमें ऑब्जेक्ट का प्रयोग हमने नहीं किया क्योंकि इस सेंटेंस में कोई ऑब्जेक्ट नहीं है।
राजू पाँच वर्ष से इस विद्यालय में पढ़ रहा होगा, यानी सब्जेक्ट देखिए यहाँ पर राजू है, उसके बाद विल हैव का प्रयोग किया गया, फिर बिन का प्रयोग किया गया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी स्टडिंग का प्रयोग किया गया, और ऑब्जेक्ट के रूप में इन दिस स्कूल है इसलिए इन दिस स्कूल को रखा गया, फिर उसके बाद में पीरियड ऑफ टाइम है इसलिए फॉर का प्रयोग किया गया है, और अंत में टाइम को दिखाया गया है फाइव ईयर्स। अब इस तरह से आप यदि सेंटेंस का स्ट्रक्चर जानते हैं तो फिर आप सेंटेंस को हिंदी से इंग्लिश करने में बिल्कुल कठिनाई नहीं होगी। यही पूरा सेंटेंस का फॉर्मेट है। अब आते हैं निगेटिव सेंटेंस की ओर। निगेटिव सेंटेंस में भी हमें कुछ अलग से नहीं करना होता है, सिर्फ विल के बाद नॉट का प्रयोग कर देना है। देखिए निगेटिव सेंटेंस, पहले हम सब्जेक्ट को रखेंगे, फिर विल का प्रयोग करेंगे और विल के बाद नॉट का प्रयोग करेंगे। यदि सेंटेंस में नहीं है तो विल के बाद नॉट लगाएंगे, उसके बाद फिर हैव बीन, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, फिर ऑब्जेक्ट को रखेंगे, फिर सिंस या फॉर को रख करके टाइम को लास्ट में लिखते हैं। एग्जाम्पल देखिए, वह दो घंटे से खाना नहीं पका रही होगी, यानी सब्जेक्ट क्या है, सी, उसके बाद विल, अब सेंटेंस में नहीं है इसलिए देखिए नॉट का प्रयोग किया गया है, उसके बाद हैव बीन का प्रयोग किया गया है, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग किया गया है, ऑब्जेक्ट के रूप में फूड है, उसके बाद पीरियड ऑफ टाइम है इसलिए यहाँ पर फॉर का प्रयोग किया गया और टाइम टू आवर्स लास्ट में लिखा गया। अगला एग्जाम्पल है, वे चार बजे से क्रिकेट नहीं खेल रहे होंगे, यानी वे यानी दे सब्जेक्ट है, उसके बाद विल का प्रयोग किया गया, फिर नॉट का प्रयोग किया गया, उसके बाद हैव बीन का प्रयोग किया गया है, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाया गया, फिर ऑब्जेक्ट के रूप में क्रिकेट है, और ये पॉइंट ऑफ टाइम होने से सिंस का प्रयोग किए और लास्ट में फोर ओ क्लॉक समय को हमने लिखा है। अगला एग्जाम्पल है, लड़के एक घंटे से नहीं हंस रहे होंगे। देखिए इस सेंटेंस में कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। अब यहाँ सब्जेक्ट क्या है, लड़के यानी द बॉयज, उसके बाद विल का प्रयोग किया गया, फिर उसके बाद नॉट का प्रयोग किया गया है और उसके बाद हैव बीन का प्रयोग किया गया है। फिर देखिए यहाँ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी लॉफ, लॉफ में आईएनजी लगाया गया। फिर उसके बाद में देखिए यहाँ ऑब्जेक्ट कोई नहीं है। फिर ये जो सेंटेंस है इसमें पीरियड ऑफ टाइम है एन आवर, इसलिए यहाँ पर फॉर का प्रयोग किया गया और अंत में एन आवर ये टाइम को लिखा गया। ओके, क्लियर है? बस आपको यही स्ट्रक्चर को समझना है। अब चलिए हम आपको बताने चल रहे हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में। अब ये देखिए मैं हर वीडियो में आपको ये बताता हूँ कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस में भी टू टाइप्स होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है यस नो टाइप इंट्रोगेटिव, जिसका जवाब हम हाँ या ना में देते हैं, यस या नो में, इसीलिए उसको यस नो इंट्रोगेटिव कहलाता है। और इसकी सबसे बड़ी पहचान क्या है कि ये सेंटेंस क्या से शुरू होता है। अब इसका स्ट्रक्चर पहले देखते हैं। देखिए, यस नो टाइप इंट्रोगेटिव का स्ट्रक्चर होता है विल, फिर सब्जेक्ट, फिर have been, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, फिर ऑब्जेक्ट, फिर सिंस या फॉर का प्रयोग करते हैं और लास्ट में टाइम का प्रयोग करते हैं। और हाँ, question mark, question mark miss नहीं करना है। अब देखिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। क्या वह दो घंटे से कपड़े धो रही होगी? अब यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, सी, तो उसके हिसाब से आ गया विल। तो पहले हम सब्जेक्ट चाहे जो रहे हम विल का प्रयोग करेंगे। पहले देखिए विल, फिर यहाँ विल का प्रयोग किया गया, फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट सी है, फिर have been, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी वॉश में वॉशिंग, फिर यहाँ पर ऑब्जेक्ट के रूप में है क्लोथ्स, और यहाँ पीरियड ऑफ टाइम का बोध हो रहा है इसलिए फॉर का प्रयोग किया गया और अंत में टाइम को हमने रख दिया। अगला एग्जाम्पल है, क्या हम पाँच बजे से क्रिकेट खेल रहे होंगे? यानी सबसे पहले विल, फिर हम यानी we subject है, फिर उसके बाद have been, फिर वर्ब में आईएनजी यानी प्ले में आईएनजी प्लेइंग, फिर ऑब्जेक्ट है क्रिकेट, फिर यहाँ पॉइंट ऑफ टाइम का बोध हो रहा है इसलिए सिंस का प्रयोग किया गया और अंत में हमने समय को रख दिया फाइव ओ क्लॉक। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, क्या नेहा सुबह से लिख रही होगी? फिर देखिए स्ट्रक्चर will, फिर सब्जेक्ट नेहा, फिर उसके बाद have been, उसके बाद वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी कि राइटिंग, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है और ये पॉइंट ऑफ टाइम है मॉर्निंग, इसलिए हमने सिंस का प्रयोग किया और लास्ट में मॉर्निंग को रख दिया। तो देखिए एक चीज़ और भी देखना है, मान लीजिए सेंटेंस इंट्रोगेटिव है और इसमें नॉट भी लगाना है, यानी सेंटेंस इंट्रोगेटिव और निगेटिव दोनों में है, तो यदि नॉट रहता है तो सब्जेक्ट के बाद हम नॉट का प्रयोग करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ नेहा है, उसके बाद नॉट का प्रयोग कर देंगे, we subject है यहाँ पर, उसके बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, या इस सेंटेंस में सी सब्जेक्ट है, यहाँ पर हम नॉट का प्रयोग करेंगे यदि नॉट रहता है तो।
अब अगला स्ट्रक्चर देखना है डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन का। तो देखिए डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन का भी स्ट्रक्चर सेम यही होता है, बस उसमें हम क्या करते हैं कि क्वेश्चन वर्ड जैसे सेंटेंस के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या आता है, इसको हम सबसे पहले लिखते हैं, जिसे हम क्वेश्चन वर्ड कहते हैं। तो देखिए स्ट्रक्चर इनका क्वेश्चन वर्ड का, डब्ल्यू एच क्वेश्चन का, पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर विल, फिर सब्जेक्ट। यदि सेंटेंस में नॉट है तो नहीं है तो सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग करेंगे। यदि नॉट नहीं है यानी सेंटेंस में निगेटिव नहीं है तो नॉट का प्रयोग नहीं करेंगे। फिर उसके बाद हैव बीन, फिर उसके बाद वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर सिंस या फॉर प्लस टाइम का प्रयोग करते हैं। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। वह दो बजे से क्या कर रही होगी, यानी देखिए क्या जो है क्वेश्चन वर्ड है, इसलिए क्वेश्चन वर्ड व्हाट का पहले प्रयोग किया गया, उसके बाद विल का प्रयोग किया गया, उसके बाद सब्जेक्ट इसमें शी है, उसके बाद अब देखिए इस सेंटेंस में नॉट नहीं है इसलिए हमने नॉट का प्रयोग नहीं किया, यदि रहता तो सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग करते। उसके बाद हैव बीन का प्रयोग किया गया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में I N G यानी do verb का फर्स्ट फॉर्म होता है, इसमें हमने I N G किया। और ये सेंटेंस जो है पॉइंट ऑफ टाइम है इसलिए सिंस का प्रयोग किए और लास्ट में टू ओ क्लॉक को मैंने रखा। अगला एग्जाम्पल है वे सुबह से कहाँ खेल रहे होंगे, यानी कहाँ क्वेश्चन वर्ड है, तो देखिए वेयर का प्रयोग पहले किया गया, उसके बाद विल का प्रयोग करेंगे, फिर सब्जेक्ट दे है, उसके बाद इसमें भी नॉट नहीं है इसलिए हमने नॉट का प्रयोग नहीं किया, फिर हैव बीन का प्रयोग किया गया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में I N G यानी प्ले में I N G, फिर उसके बाद देखिए सिंस का प्रयोग किया गया और अंत में मॉर्निंग का प्रयोग किया गया, क्योंकि मॉर्निंग के पहले सिंस का प्रयोग होगा। अगला है नेहा सोमवार से विद्यालय क्यों नहीं जा रही होगी। अब ये देखिए इस सेंटेंस में सेंटेंस इंट्रोगेटिव भी है और निगेटिव भी है, तो निगेटिव है तो क्या करना है, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देना है। देखिए अब हमको ये देखना है कि पहले क्या है, क्यों, यानी क्यों क्या है, क्वेश्चन वर्ड है, तो हमने पहले व्हाई रखा, फिर विल का प्रयोग किया, फिर सब्जेक्ट नेहा का प्रयोग किया। अब इसमें नॉट भी है नहीं भी है, इसलिए सब्जेक्ट नेहा के बाद देखिए नॉट का प्रयोग किया गया है। फिर उसके बाद हैव बीन का प्रयोग करेंगे, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में I N G यानी गोइंग का प्रयोग किया, और उसके बाद ऑब्जेक्ट के रूप में टू स्कूल है, और लास्ट में ये मॉर्निंग है यानी पॉइंट ऑफ टाइम है, इसलिए हमने सिंस का प्रयोग यहाँ किया और लास्ट में मॉर्निंग समय को डाल दिया गया। एंड लास्ट एग्जाम्पल है मोहन दो वर्ष से इस मकान में कैसे रह रहा होगा। तो देखिए इस सेंटेंस में कैसे क्या है, क्वेश्चन वर्ड है, यानी कि हाउ, हाउ मीन्स कैसे। तो मैंने पहले क्वेश्चन वर्ड हाउ को रखा, उसके बाद विल, उसके बाद सब्जेक्ट मोहन को रखा। इस सेंटेंस में नॉट नहीं है इसलिए हमने हैव बीन का प्रयोग किया। उसके बाद वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी यानी लिविंग, लिव में आई एन जी। इसके बाद इस विद्यालय में था इसलिए इन दिस हाउस, और ये फॉर टू इयर्स यानी दो वर्ष है इसलिए पीरियड ऑफ टाइम है, और पीरियड ऑफ टाइम में हम फॉर का प्रयोग करते हैं। तो देखिए हमने फॉर का प्रयोग किया और लास्ट में समय टू इयर्स को लिखा। तो बस आपको इस स्ट्रक्चर को समझना है। एक बार समझ में नहीं आता है तो दो बार देखिए। ऐसे मैंने इतना स्पष्ट स्ट्रक्चर फार्मूला बना करके रखा है जो कि मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको यदि इसको आप सीरियसली कॉन्स्टेंट होकर देखते हैं तो पहली बार में ही समझ आएगा। और मैं ये भी फिर याद दिला दूं कि जिन लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है और आप इसको सीक्वेंस में जब देखेंगे, हर वीडियो को प्रेजेंट इंडेफिनिट से शुरू करिए और यहाँ तक देखिए सीक्वेंस में, और पूरा पूरा वीडियो देखिए, तब आपका पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। क्योंकि किसी भी ग्रामर में यदि आपको अच्छा करना है तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे स्टूडेंट, आपको tense स्ट्रॉन्ग करना ही होगा। तो ठीक है, यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक जरूर करना। आप लोग वीडियो देखते तो हो लेकिन लाइक नहीं करते हो, लेकिन आप लाइक करेंगे, और जो अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो बिल्कुल सब्सक्राइब करेंगे। और ये भी मैं बता दूं आपको कि मैं अगला वीडियो अब एक्टिव टू पैसिव यानी एक्टिव से पैसिव में बदलने को आपको सिखाऊंगा। ओके, तब तक के लिए जय हिंद।